जहिन तो कैसे हैं आप सभी उम्मीद करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे जहां होंगे मस्थ होंगे दोस्तों अभी आप लोग को एक good news देने वाले हैं जो भी candidate SSE GD physical की त्यारी कर रहे हैं और एक update भी आप सभी को देने वाले हैं जो कि आप सभी के लिए बहुत जादा important होने वाला है खास करके जिनका भी physical है चल रहा है उन सभी के लिए तो देखिए एक update है मेरे पास एक candidate ने हमें update send किया है और ये update जो है वो BSF मेरुकेंप हजारी बाग का है और जो लोग भी सुबा से ये वीडियो देख रहे थे कि 200 लोग, 300 लोग, 200 लोग, 500 लोग जो है चेस्ट में हाइट में reject हो रहे हैं उन सभी एक लिए बहुत जादा अच्छा news है तो देखिए update है ये update जो है BSF मेरुकेंप हजारी बाग का है जो की जारकरण में से इंटर पड़ता है तो वहाँ का update है तो वहाँ का update देखिए आप लोग का इंट्री टाइम है इंट्री जो है आप लोग का 4.45, 4.45 तक जो है कि आपका इंट्री आज करा लिया गया था और ये update जो है वो 2 माई 2023 का है और वीडियो में आगे बढ़े हैं उससे पहले आप सभी के लिए छोटा से information जो भी candidate SSC MTS exam की तयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए description में साथी साथ comment section में पिन किया हुआ आपको एक link मिल जाएगा आप वहाँ साके free में mock test और mini mock लगा सकते हैं जिस pattern पे latest pattern पे जो भी exam हो रहा करा लिया गया था पहले दिन जो है कि लेट हुआ था लेकिन दूसरे दिन जो है कि वह बहुत जल्दी जो है एंट्री करा लिया गया है उसके बाद आप लोग का साड़े 300 candidate को रिपोर्ट करने के लिए बुलाया गया था जिसमें से 289 जो है candidate जो है आज परजेंट थे आज लोगो को 217 candidate को जो है कि qualify किया गया था यहीं हाइट और चेस्ट में जो है कि बहुत कम लोग जो है चटे थे अब 289 में से माइनस कर लिएगा 217 जितने लोग बचेंगे वो लो जो है कि हाइट और चेस्ट दोनों मिला के जो है इसमें जेक्ट हुए होंगे तो मॉर्निंग में हमने धन्मात का भी रिव्यू डाला था बुकारों का भी रिव्यू आपने सुना होगा वहां पे बहुत सारे लोग जो है कि रिजेक्ट हो रहे हैं हाइट और चेस्ट में तो यह अब धिन का भी बिये से मेरू के भाजारी बग पड़ा है उनकी लिए काफी अच्छा है और उसके बाद पीटी पेस्टी में आप लोगा यह दो सो सतरा केंडिट जो कि उनको दोडाए गया था दो बैच में रनी हुआ था रनी में बता रहे हैं कि कब-कब रनी हुआ है थोड़ सा सौकिंग टाइमिंग है और उसको भी सुनियेगा और एक सो तैइस केंडिट करीब एक सो तैइस केंडिट और यह फाइनल कॉलिफाइए थे मतलब साड़े तीन सो केंडिट में से एक सो तैइस केंडिट जो है कि आज कॉलिफाइए हैं बीएसेफ मेरुक्याम खाजारी बाग में और हाँ और आप लोगों को टाइमिंग पता करना था तो आज दो हुआ है वो साड़े तीन बजहें हुआ है साड़े तीन बजह आप साम में हुआ है कल जो है कल आप लोग करना इतने है और जो स्केंड राउंच के बाद यानि कि साड़े चार बजहे आप लोगों को तो आप लोगों बता दे कि जिनका भी बहुत अच्छा ट्रैक है और चारो तरफ से आप लोगों को पेड़ पौधा और हर्याली देखने को मिलेगा तो ऐसा नहीं है कि आपको धूप लगेगा कुछ होगा अगर आपका टाइमिंग अच्छा आ रहा था घर में आ रहा था जो भी टाइमिंग आ रहा था तो आप वहां पर जो है कि 24-25 मिट के अंदर ही मार दिएगा ज्यादा आपको टाइम नहीं लगेगा जो भी आप प्रेक करा सकते है तो 2 जो केंडिट ऐसे भी आजाए हुए थे जिनका फिजिकल जो था वह एक मई को था तो एक मैर को फिजिकल ला दिकर वह आ जाए था तो उनको नि सॉ लेकिन रणिंग जो है जो उनका फीजिकल हुआ है वो एक साथ में ही उनका रणिंग हुआ था तो उनको भी कोई दिक्कत नहीं था बाकी ओवराल जो रहा है वो साड़े 300 केंडिडेट में से 123 फाइनल जो है कि आज पास आउट हुए है बिए से मेरू क्याम भजागी बाग म इंस्टाग्राम का आड़ी मिल जाएगा आप को हाँ जाके फॉलो कर सकते हैं और टेलिग्राम गुरूप को आप लोग जरू से जोईन कर लीजिएगा और आप लोग यह जरू बताइएगा कि आपका सेंटर कहां पे है और किस दिन आपका फीजिकल है जरू नीचे लिखि करेंगे कि उस सेंटर का भी फीजिकल का रिव्यू आप लोगो प्रवाइड कर सके मिलते हैं हम लोग किसी अगले इंफोर्मेटी वीडियो में तब तक ये लिए धन्यवाद